हलो दोस्तों मैं मैंने साब का स्वागत करता हूं ओलेसटी वी पर वोर आज वीडियो में जी डेंडी के बात करने वाला हो मैंने ओल्रेड़ी स्टुक्अ के लिए выпें बना दिया है मैं सिंगल टौपिक एक वीडियो में लेके चल रहा हूden थाकि आपको इसकी पूरी डिटे की फ्लैटनेस क्या होता है फ्लैटनेस और स्ट्रेटनेस में में क्या लगा है की जिछ पाकल आपने देखा एक बोक्स होता है जो ब Size रेक्टंग्ल रिसकर बन्ध को बोलते हैं फीचर कंट्रोल फ्रेम और इसके अंदर आप ये सिंबल देख रहें वाई ये है flatness का symbol और यह जो feature है इस पे जो arrow लगा हुँआ है तो ये जो feature है न है इसकी surface को support 1 दिशना वह जो कितनी हो सकती है जिरो पैंट जिरो थरी में मोले तो 30 micron maximum हो सकती है ठीक है अब यह क्या होती है इसको कैसे check करते है उसकी बात करते हैं बात करें इसकी definition की तो बाई जो flatness का simple मतलब है कि वो हता है समतल कोई भी सता कितनी समतल है कोई भी जो surface है वो उसी की तुलना में उस पे जितने भी points है नहीं वो एक दूसरे से कितना lie करते हैं कितना vary करते हैं अभी सबी points अगर बिलकुल एक ही सता में हैं तो मतलब उसकी flatness जो होगी 00 होगी okay flatness कैस check करने हैं और उसके देखिए पूरे जितने भी points हैं उस पर plunger dial को घुमाएंगे तो उसमें जितना भी variation आएगा न वहीं उसकी flatness होगी अगर 00 variation आता है कहीं पर कोई variation नहीं आता तो वो बिलकुल flat surface होगी okay अब 1000 parts बनाने उन सभी की flatness 00 हो ऐसा तो possible है नहीं तो उसको हम control त part बनता है तो वह okay part अगर नहीं है तो वह reject हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से आप flatness easily check कर सकते हैं या तो आप इसको plunger dial को move करा लो या फिर job को move करा लो बिलकुल easy है तो दोस्तों आसा करता हूं आपको flatness समझ में आ गया हो गया यह image भी sky को दा रहना अब इन दोनों में अ surface पर गुमा गुमा कि अगर dial को check करता हूं तो वो क्या होगा उसकी flatness तो आपको clear समझ में आ गया होगा कि straightness और flatness क्या होता है flatness जो होती है वो three dimensional होती है और जो straightness होती है वो two dimensional होती है ठीक है वीडियो को ऐसा तो comment करके जरूर बताएं और GD&T के जितने भी symbols है मैं उनको one by one clear करूंगा और अगर आपको whatsapp group में जुड़ना है तो इसकी link description में मिल जाएगी वहाँ पर आप अपनों direct message करके clear कर सकते है thanks for watching